हर किसी व्यक्ति के मन में यह इच्छा होती है अपने जीवन साथी के बारे में जानने की, और व्यक्ति अपनी जन्म कुंडली के सप्तम भाव से, सप्तम भाव में यानी कि जो भी राशि पड़ी है उस राशि से ही व्यक्ति अपने जीवन साथी के स्वभाव के बारे में जान सकता है। तो अगर व्यक्ति की जन्म कुंडली के सप्तम भाव में मेष राशि है तो मेष राशि का स्वामी होता है मंगल ग्रह। तो ऐसे व्यक्ति का जीवन साथी कुछ मनमौजी स्वभाव का होता है, उसके नयन नक्श आकर्षक होते हैं, लेकिन उस व्यक्ति का जो जीवन साथी होता है वो थोड़ा क्रोधित स्वभाव का भी होता है और क्रोधित स्वभाव की होने की वजह से कई बार इन दोनों के आपस में संबंध में भी टकराव हो सकता है। लेकिन फिर भी इन व्यक्ति के जीवन साथी हृदय से काफ़ी उदार होते हैं। अब अगर किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली के सातवें घर में वृषभ राशि है, तो वृषभ राशि का स्वामी होता है शुक्र ग्रह, जो कि एक सौम्य ग्रह है। तो ऐसे व्यक्ति का जीवन साथी भी रोमांटिक और दिखने में सुंदर होता है और साथ ही इन व्यक्ति के जीवन साथी आकर्षक भी होते हैं। इनका रंग रूप निखरा होता है, सजने संवरने के शौकीन और कला प्रेमी होते हैं और साथ ही अपने संबंधों में भी ताजगी बनाए रखते हैं। अब यदि किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली के सातवें घर में मिथुन राशि है तो मिथुन राशि का स्वामी होता है बुध ग्रह। तो ऐसे व्यक्ति के जीवन साथी दिखने में खूबसूरत होते हैं और हमेशा अपनी उम्र से भी कम दिखते हैं, क्योंकि बुध ग्रह एक कुमार ग्रह है। इन व्यक्ति के जीवन साथी को लेखन और गायन में भी काफ़ी रुचि हो सकती है और इनकी जो बौद्धिक क्षमता होती है वो भी काफ़ी अच्छी होती है। इन व्यक्ति के जीवन साथी हमेशा अपनी सोच समझकर ही विचार करते हैं, फैसला करते हैं। इनके जीवन साथी को अच्छे कपड़े और गहनों का भी शौक होता है। अब अगर किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली के सातवें घर में कर्क राशि है तो ऐसे व्यक्ति के जीवन साथी भी सुंदर होता है और गौर वर्ण का होता है। इन व्यक्ति के जीवन साथी इनके लिए भाग्यशाली भी होते हैं और इनका स्वभाव भी शांत होता है, नर्म होता है और कई मामलों में ये भावुक भी होते हैं। लेकिन जब कोई बात दिल से लगा लेते हैं तो उस पर ही अड़िग भी रहते हैं। हृदय से भी इनके जीवन साथी उदार होते हैं और मन इनका थोड़ा चंचल भी होता है। अगर किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली के सातवें घर में सिंह राशि है तो इन व्यक्तियों के जीवन साथी थोड़े क्रूर स्वभाव के होते हैं, गर्म मिजाज के होते हैं, लेकिन इनका व्यक्तित्व काफ़ी प्रभावशाली भी होता है। साथ ही इनके जीवन साथी को लीडरशिप में रहना ज़्यादा पसंद होता है। अगर किसी व्यक्ति के सप्तम भाव में कन्या राशि है तो उसका स्वामी भी होता है बुध ग्रह। ऐसे व्यक्ति के जीवन साथी सामान्य कदकाठी के और मन मस्तिष्क इनका काफ़ी अच्छा होता है। गलत बातें को यह व्यक्ति बर्दाश्त नहीं करते, मतलब पसंद नहीं करते और इनके जीवन साथी का भाग्य उदय इनको भी उन्नति दिलाने में सहायक होता है।
अब अगर किसी व्यक्ति के सातवें घर में तुला राशि होती है तो इनका जीवन साथी रूपवान, गुणवान होता है। धर्म कर्म में इनकी रुचि होती है, बातचीत की कला में निपुण और आमतौर पर सहनशीलता का परिचय ये लोग देते हैं। सातवें घर में अगर वृश्चिक राशि है तो इन व्यक्ति का जीवन साथी भी ताम्रवर्ण का और क्रोधी स्वभाव का होता है। जरा जरा सी बात पर बिच्छू की तरह काटने को दौड़ता है। इनके जीवन साथी सोच समझकर खर्च करने वाले होते हैं और रोमांस के मामले में भी ज़्यादा सक्रिय नहीं होते। जन्म कुंडली के सातवें घर में धनु राशि होने के कारण इन व्यक्ति के जीवन साथी सुंदर और धार्मिक स्वभाव के होते हैं। क्रोधित होने पर भी इनका गुस्सा जल्दी शांत हो जाता है और इनके जीवन साथी काफ़ी समझदार और ज्ञानी भी होते हैं। इनके जीवन साथी की धर्म में भी काफ़ी रुचि होती है। इन सब बातों का अध्ययन करने से पहले यह भी विचार कर ले कि सप्तम भाव में या फिर व्यक्ति के लग्न में कोई अन्य ग्रह नहीं है, क्योंकि उस अवस्था में आपके जीवन साथी का स्वभाव, रंग रूप काफ़ी बदल जाता है। यहाँ केवल सप्तम भाव में राशि के होने की ही बात की गई है। सातवें घर में मकर राशि होने के कारण व्यक्ति का जीवन साथी सांवला होता है और लंबा होता है। इनके जीवन साथी के विचारों से प्रतिकूल बातें होने पर यह व्यक्ति वाद विवाद भी करने लगते हैं। इनके अंदर शर्म की भावना ज़्यादा नहीं होती और इसलिए बेझिझक होकर काम करने वाले होते हैं। साथ ही इन व्यक्ति के जीवन साथी तीखे वचन भी बोलते हैं। कुंडली के सातवें घर में कुंभ राशि होने के कारण व्यक्ति का जीवन साथी धार्मिक तो होता है, लेकिन ज़्यादा अंधविश्वासी नहीं होता। इनका शरीर स्थूल और भावुक विचार वाले होते हैं। जीवन साथी के प्रति वफादार लेकिन शंकालु मिजाज के भी रहते हैं। साथ ही ये व्यक्ति भी काफ़ी तीखे वचन बोलते हैं। सातवें घर में मीन राशि होती है तो इन व्यक्तियों के जीवन साथी दिखने में तो सुंदर होता है और अक्सर इनको स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां भी लगी रहती हैं। इनके साथ तालमेल बनाए रखेंगे तो घर में सुख शांति रहेगी, वरना कलह का माहौल बना रहता है। इसके साथ ही इन व्यक्ति के जीवन साथी भी काफ़ी बुद्धिमान और ज्ञानी होते हैं।
तो प्रिय दर्शकों, यह तो थी जीवन साथी के स्वभाव से संबंधित कुछ विशेष जानकारी। ऐसी ही और वीडियो जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना न भूलेगा। धन्यवाद।